नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 2 मार्च 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो पहली न्यूज़ है आज की कि पहल पहले कार को मारी टक्कर, फिर पहाड़ी से टकराकर सड़क पर पलटा ट्रक। तो हिमाचल प्रदेश के जो है राष्ट्रीय उच्च मार्ग चंडीगढ़ मनाली 205 पर बनेर में जो है एक अनियंत्रित ट्रक ने पहले सामने से आ रही कार को टक्कर मारी और इसके बाद खुद भी आगे जाकर पहाड़ी से टकराने के बाद बीच सड़क में पलट गया। गनीमत रही कि कार में सवार दोनों व्यक्ति बार बार बच गए, जबकि ट्रक चालक को मामूली चोटें आई हैं, जिसे प्राथमिक उपचार के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र स्वारघाट लाया गया। उक्त ट्रक राखी लोड करके बिलासपुर की ओर जा रहा था। घटनास्थल पर पहुंचे पुलिस चौकी जोघों के प्रभारी कुलदीप सिंह ने बताया कि पुलिस ने ट्रक के चालक के खिलाफ लापरवाही से वाहन चलाने का मामला जो है दर्ज कर लिया है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना के मामले ज़्यादा बढ़ने पर सरकार बढ़ाएगी सख्ती, मुख्यमंत्री। तो हिमाचल प्रदेश में जो है प्रदेश के कांगड़ा ज़िले में कोरोना की जो है सौ से अधिक मामले एक साथ आने पर जो है सरकार चिंतित है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा है कि अगर आने वाले एक दो दिन में जो है प्रदेश में कोरोना के मामलों में वृद्धि होती है तो सरकार प्रदेश में कोरोना नियमों को सख्त करने पर विचार करेगी। हालांकि अभी केवल कांगड़ा ज़िले में भी सौ से अधिक मामले लगभग दो महीने के बाद आए हैं। मुख्यमंत्री ने लोगों से सावधानी बरतने की अपील जो है की है। अगली न्यूज़ आपकी कि बजट सत्र के तीसरे दिन की हंगामेदार शुरुआत, कांग्रेस ने किया वॉकआउट। तो शिमला से न्यूज़ है कि विधानसभा बजट सत्र के तीसरे दिन के शुरू होते ही सदन में विधायक सुखविंदर सिंह सुक्खू ने पहले दिन हुए हंगामे को लेकर सदन में पॉइंट ऑफ ऑर्डर लाया और कहा कि कांग्रेस के विधायकों कहा कि कांग्रेस के विधायकों के खिलाफ एक तरफा कार्रवाई की गई है, जबकि सत्ता पक्ष के विधायक और मंत्री ने धक्के मुक्के शुरू की तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। सुक्खू ने कहा कि कांग्रेस के पांच विधायकों के निलंबन को वापस लिया जाए, अन्यथा कांग्रेस के विधायक सदन को विधायक जो है सदन को नहीं चलने देंगे। जिस पर संसदीय कार्य मंत्री सुरेश भारद्वाज ने कहा कि राज्यपाल के अभिभाषण में सरकार के एक साल का लेखा जोखा होता है, जिसको सदन में रखा जाता है और यह राज्यपाल पर जो है निर्भर होता है कि उन्होंने पूरा अभिभाषण पढ़ना है या नहीं।
अगली न्यूज़ आपकी कि पूर्व मुख्यमंत्री धूमल के धूमल ने जो है पत्नी के साथ लगवाया कोरोना का टीका। तो हमीरपुर से न्यूज़ है कि कोविड वैक्सीनेशन के तृतीय चरण में मेडिकल कॉलेज हमीरपुर परिसर में आज पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल ने जो है कोविड वैक्सीन का टीका लगवाया। इस अवसर पर पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल ने लोगों से आह्वान किया कि वैक्सीन लगाने के लिए आगे आएँ और कोरोना का डर लोगों के मन में ठहरा हुआ है। इसके लिए ही पीएम मोदी ने स्वयं वैक्सीनेशन का टीका लगवाया है। अगली न्यूज़ आपकी कि भाजपा को प्रजातंत्र की हत्या करने की ट्रेनिंग आरएसएस कैंपों से मिल रही है विप्लव ठाकुर। तो जसवां परागपुर से न्यूज़ है कि प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष एवं पूर्व सांसद विप्लव ठाकुर ने भाजपा पर संवैधानिक एवं शिष्टाचार की मर्यादाओं को सत्ता गरूर के हथौड़े से तोड़ने के कथित प्रयास करने के आरोप लगाए और चेतावनी दी कि यदि शीघ्र ही भाजपा ने अपने सियासी स्वार्थों को की जो है पूर्ति को लेकर अपने ऐसे तानाशाही व्यवहार को त्यागा नहीं का त्याग नहीं किया तो जनता अपने क्रोध के हथौड़े से इनका अहंकार को जो है कुचल देने को विवश हो जाएगी। पंजाब केसरी से जो है बातचीत करते वक्त उन्होंने विधानसभा सत्र के चलते जनप्रतिनिधियों के बीच हुई धक्का मुक्की के प्रकरण को दुर्भाग्यपूर्व बताया और कहा कि आज हर कोई यह नहीं समझ पा रहा है कि भाजपाइयों को आरएसएस के कैंपों में ऐसी कौन सी ट्रेनिंग दी जाती है कि वह आज केंद्र से लेकर राज्यों तक सत्ता की हेकड़ी से प्रजातंत्र का गला घोटने को निकले हुए हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि दवाई की ओवरडोज से महिला की मौत। तो कांगड़ा से न्यूज़ है कि नूरपुर थाना के अंतर्गत एक बत्तीस वर्षीय महिला की उसके पति के बयानों के अनुसार दवाई की ओवरडोज से जो है मौत हो गई। पुलिस जांच अधिकारी ने बताया कि पहले महिला को नूरपुर अस्पताल में ले जाया गया, जहां से उसे doctor Rajendra Prasad medical college Tanda refer कर दिया। महिला ने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। अगली न्यूज़ आपकी कि देश सेवा का जज्बा लिए जमकर पसीना बहा रहे ऊना के युवा, इंदिरा गांधी मैदान में रोजाना उमड़ रही भीड़। तो ऊना से न्यूज़ है कि भारतीय सेना के प्रति युवाओं का क्रेज सोशल मीडिया पर तो सभी ने देखा होगा, लेकिन जब बात सेना में स्थान पक्का करने की आती है तो यही युवा मैदान पर उतरकर जी तोड़कर मेहनत करने से भी पीछे नहीं हटते। ऐसा ही कुछ नज़ारा इन दिनों जिला भर के तमाम क्षेत्रों में देखा जा रहा है। मार्च माह की सतारह तारीख से जिला मुख्यालय के इंदिरा गांधी स्टेडियम में सेना भर्ती रैली का आयोजन किया जा रहा है। भर्ती रैली के दौरान भारतीय सेना में अपना स्थान पक्का करने के लिए युवा जमकर पसीना जो है बहा रहे हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि विधानसभा प्रकरण पर आमने सामने हुई भाजपा कांग्रेस, भाजपा ने राष्ट्रपति को भेजा ज्ञापन। तो ऊना से न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश विधानसभा में चल रही खींचातान के मामले को लेकर भाजपा और कांग्रेस आमने सामने आ गए हैं। आज ऊना मंडल भाजपा ने एपीएमएससी अध्यक्ष बलवार, बलवीर सिंह बग्गा की अगुवाई में एसडीएम के माध्यम से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को ज्ञापन पत्र भेजकर हिमाचल प्रदेश विधानसभा में हो हल्ला करने वाले कांग्रेस विधायकों की सदस्य समाप्त करने की जो है मांग उठाई, जबकि कुछ ही देर बाद कांग्रेस सेवा दल ने भी जिला मुख्य संगठक राज्य राजपाल शर्मा की अध्यक्षता में राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजकर भाजपा पर गुंडागर्दी करने का आरोप जड़ा। अगली न्यूज़ आपकी कि आईआईटी मंडी के पूर्व छात्र डॉक्टर नवनीत राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित। तो मंडी से न्यूज़ है कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के पूर्व छात्र डॉक्टर नवनीत चंद्र शर्मा वर्मा को जो है उत्कृष्ट शोध के लिए भारतीय राष्ट्रीय युवा वैज्ञानिक अकादमी के राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 से जो है सम्मानित किया। आईआईटी मंडी से 2020 में पीएचडी पूरा कर पूरा कर चुके डॉक्टर नवनीत चंद्र वर्मा को कार्बोनेजेनिक नैनो पार्टिकल की रासायनिक संरचना और कार्य संबंध और सुपर रिजोल्यूशन लाइट माइक्रोस्कोपी में इनके उपयोग की बुनियादी समझ में उत्कृष्ट योगदान के लिए यह सम्मान जो है दिया गया। अगली न्यूज़ आपकी कि बंदरों के हमले के बाद ट्रक से टकराए पंद्रह वर्षीय इकलौते बेटे की मौत, पीजीआई में तोड़ा दम। तो बंदरों के झुंड द्वारा राहगीर किशोर पर हमला बोलने के बाद ट्रक से टक्कर से घायल हुए पंद्रह वर्षीय इकलौते बेटे साहिल ने पीजीआई चंडीगढ़ में उपचार के दौरान दम तोड़ दिया है। इस दुख समाचार दुखद समाचार के बाद पूरी जड़ोल पंचायत सहित आसपास के क्षेत्रों में शोक की लहर दौड़ गई है। बताते चले कि रविवार को मृतक किशोर साहिल कुमार पंद्रह वर्षीय पुत्र श्यामलाल गाँव भांगला डाकघर जड़ोल तहसील सुंदरनगर जिला मंडी दोपहर बाद राष्ट्रीय उच्च मार्ग 21 पर भुवाना पुल से पैदल जा रहा था। इसी दौरान सड़क किनारे बैठे बंदरों के झुंड ने उस पर एकाएक हमला बोल दिया, जिससे बचने हेतु मृतक ने सड़क की तरफ हटा और सड़क से गुजर रहे ट्रक से टकरा गया, जिसके बाद उसे गंभीर रूप से घायल किशोर को जो है उपचार हेतु सुंदरनगर सिविल हॉस्पिटल से नेर चौक मेडिकल कॉलेज और बाद में गंभीर हालत को देखते हुए रविवार को पीजीआई रेफर किया गया था, जहां उसने दम तोड़ दिया। अगली न्यूज़ आपकी कि राज्यपाल से मांगी माफ़ी मांगे कांग्रेस, अनुराग बोले कोई मुद्दा ना हो तो ओछी हरकतें करते हैं कांग्रेसी। तो कांग्रेसियों के पास जब कोई मुद्दा ना हो तो वे ओछी हरकतें करने पर जो है उतर आते हैं। संसद में उनके झूठ के पुलिंदों के कारण उनके चेहरे बेनकाब हुए। राज्य वित्त मंत्री अनुराग ठाकुर ने पालमपुर में पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए ये बात कही। तो अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में हजारों उपभोक्ताओं ने नहीं चुकाया 424 करोड़ का बिजली बिल। तो हिमाचल प्रदेश के हजारों उपभोक्ताओं ने राज्य बिजली बोर्ड का 424 करोड़ रुपए का बिजली बिल नहीं चुकाया है। बिजली बिल नहीं चुकाने वालों पर शिमला और सोलन जिला के उपभोक्ता सबसे आगे हैं। कांग्रेस विधायक आशा कुमारी के सवाल के लिखित जवाब में ऊर्जा मंत्री सुखराम चौधरी ने हिमाचल विधानसभा बजट सत्र के दौरान सदन में यह जानकारी दी।
अगली न्यूज़ है आपकी कि हिमाचल में बारिश बर्फबारी के आसार जाने आठ मार्च तक कैसा रहेगा मौसम। तो हिमाचल प्रदेश में फिर बारिश और बर्फबारी के आसार हैं। तीन मार्च को मध्य और उच्च पर्वतीय जिलों में बारिश बर्फबारी के आसार हैं। मध्य पर्वतीय जिलों शिमला, सोलन, सिरमौर, मंडी, कुल्लू और चंबा में तीन और छः मार्च को अंधड़ और ओलावृष्टि का येलो अलर्ट भी जारी हुआ है। उच्च पर्वतीय जिलों किन्नौर और लाहौल स्पीति में तीन, चार, छः, सात और आठ मार्च को बर्फबारी का जो है पूर्वानुमान है। मैदानी जिलों ऊना जी ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर और कांगड़ा में छः और सात मार्च को जो है बारिश और अंधड़ के आसार जो हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि कुल्लू केलांग रूट पर एचआरटीसी की बस सेवा शुरू, अटल टनल रोहतांग से होगी आवाजाही। तो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू केलांग बस सेवा मंगलवार से फिर शुरू हो गई है। हिमाचल पथ परिवहन निगम केलांग की टीम ने सोमवार को बस के साथ केलांग और मनाली के बीच सड़क का निरीक्षण किया था। निरीक्षण में सड़क को बस की आवाजाही के लिए दुरुस्त पाया गया था। इसके बाद कुल्लू केलांग रूट पर मंगलवार से यात्रियों को नियमित रूप से बस की सुविधा मिलना शुरू हो गई है। अगली न्यूज़ आपकी कि राज्यपाल हम राज्यपाल पर हमला करने की घटना माफ़ करने लायक नहीं, जयराम। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि राज्यपाल पर हमला करने की घटना जो है माफ़ करने लायक नहीं है। अगली न्यूज़ आपकी कि नौ करोड़ के कर चोरी मामले में भाजपा विधायक के बैंक खाते जो है सीज। तो कर चोरी की पुष्टि होने के बीच विधायक ने केंद्र सरकार की विश्वास स्कीम के तहत भी आवेदन किया, लेकिन शर्तें पूरी न करने की वजह से उन्हें राहत नहीं मिल सकी। इस बीच सीजीएसटी शिमला के अधिकारियों की ओर से विधायक को टैक्स की रकम जमा करने के लिए जो है शोकोज शोकोज नोटिस जारी किया गया। तो दोस्तों, ये थी आज 2 मार्च 2021 की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।